नॉवल की शुरुआत लिली के साथ होती है। लिली एक यंग कॉलेज ग्रेजुएट है और बॉस्टन में रहती है। लिली एक छत पर अपने पिता के अंतिम संस्कार के बाद अपने थॉट्स को क्लियर कर रही होती है, तभी उसका सामना रेजिडेंट सर्जन रायल किंकेट से होता है। कपल में केमिस्ट्री तो होती है, लेकिन यह स्पष्ट हो जाता है कि जब रिश्तों की बात आती है तो दोनों के उद्देश्य अलग-अलग होते हैं। रायल कैजुअल अफेयर चाहता है, जबकि लिली एक सच्चे रिलेशन की तलाश में है। दोनों अलग-अलग हो जाते हैं, लेकिन छः महीने बाद फिर से मिलते हैं। जब लिली रायल की सिस्टर एलिसा को अपनी फ्लावर शॉप पर काम करने के लिए रखती है, उस शॉप को उसने हाल ही में खोला होता है। लिली और रायल का अट्रैक्शन एक दूसरे के लिए और बढ़ जाता है और रायल लिली के साथ कैजुअल रिलेशन की बजाय सीरियस रिलेशन में आने का फैसला करता है। इस पूरे टाइम के दौरान लिली खुद को अपने पास्ट पर दोबारा गौर करती हुई पाती है और अपने पिता की डेथ को याद करती है जो उसकी माता के प्रति अब्यूजिव थे। इसे ढूँढने के लिए वह अपनी जर्नल्स को फिर से पढ़ती है जो लिली ने 15 साल की उम्र में लिखी थी। उन जर्नल्स में एक होमलेस 18 ईयर ओल्ड लड़का एटलस कोरिंगन के साथ लिली की मुलाकात के बारे में लिखा होता है। एक टीनेजर के रूप में लिली एटलस की मदद करती है जिसका घर और परिवार नहीं होता और धीरे-धीरे वे एक दूसरे के क्लोज हो जाते हैं। वह लिली को तब सपोर्ट करता है जब लिली के पिता लिली की माँ को अब्यूज़ करते हैं और उनके साथ डोमेस्टिक वायलेंस करते हैं। प्रेजेंट टाइम में लिली सोचती है कि क्या वह अभी भी एटलस के साथ क्लोजर चाहती है। वहीं दूसरी तरफ लिली और रायल के बीच रोमांस परफेक्ट दिखता है और उनकी फीलिंग भी एक दूसरे के लिए बढ़ती जाती है। लिली और एलिसा अब सबसे अच्छे दोस्त हैं और रायल भी लिली की माँ से मिलता है। एक रात लिली रायल और अपनी माँ के साथ रेस्टोरेंट डिनर करने के लिए जाती है और नौ साल बाद एटलस से टकरा जाती है। एटलस उस रेस्टोरेंट का ओनर होता है। लिली खुश होती है कि एटलस अब ठीक है। बाद में वह सोचती है कि क्या यह वही क्लोजर है वह जो वह चाहती थी, स्पेशली अब जब वह रायल के साथ है। हालाँकि लिली और रायल की हैप्पीनेस का एंड हो जाता है जब एक शाम रायल गुस्से में लिली को चोट पहुँचा देता है। जब लिली ड्रिंक करते हुए डिनर बना रही होती है, तब रायल गलती से बिना हैंड ग्लव्स पहने हुए अवन से ट्रे निकालता है। रायल का हाथ जल जाता है और वह कैसरोल गिरा देता है। लिली हंस जाती है। लिली को हंसता देख रायल जवाब में लिली को धक्का देता है और लिली कैबिनेट के दरवाजे के हैंडल से टकरा जाती है। बाद में रायल सॉरी फील करता है और लिली इंसिडेंट के बारे में कंफ्यूज और हर्ट फील करते हुए खुद के कंफर्ट के लिए रायल को अलाउ कर देती है। रायल कसम खाता है कि वह लिली के पिता जैसा नहीं है, जिसके बारे में लिली ने उसे बताया होता है। लिली रायल को कहती है, अगर फिर से ऐसा हुआ तो वह उसे छोड़ देगी और खुद को समझाती है कि रायल उसके पिता जैसा नहीं है और फिर दोनों एक दूसरे के लिए अपना लव एक्सप्रेस करते हैं। अगले दिन लिली, रायल, एलिसा, मार्शल, जो कि एलिसा का हस्बैंड है, उस रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं, जहाँ लिली फिर से एटलस को देखती है। एटलस लिली की जख्मी आँख और रायल के बंधे हुए हाथ को देखता है और अंदाज़ा लगा लेता है कि रायल ने लिली पर हमला किया है। जब लिली वॉशरूम में एटलस का सामना करती है तो एटलस के पूछने पर वह रायल को डिफेंड करती है। गुस्से में एटलस लिली को उसकी माँ से कंपेयर करता है, जिनके साथ हुआ एब्यूसिव बिहेवियर उसने सालों पहले देखा था। जब एटलस और लिली बात कर रहे होते हैं तो रायल उन्हें देख लेता है। गुस्से में एटलस रायल पर हमला करता है और उसे रेस्टोरेंट से निकाल देता है। रायल लिली से रीअश्योरेंस माँगता है कि वह उसके साथ एटलस को लेकर अनफेथफुल नहीं थी। लिली उससे कहती है कि वह सिर्फ़ उसी के लिए ही फीलिंग रखती है। एटलस लिली की फ्लावर शॉप पर आता है और रेस्टोरेंट में उसकी माँ से उसकी तुलना करने के लिए माफ़ी माँगता है। वह उसके लिए एक गिफ्ट लेकर आता है जो एटलस ने उसके लिए बहुत पहले खरीदा होता है और अपना फ़ोन नंबर इमरजेंसी के लिए दे जाता है। एटलस का विज़िट और कंसर्न लिली को सालों पहले एटलस के साथ लगाव की याद दिलाता है, जब महीनों तक एटलस खाली घर में रहता था, जहाँ लिली उसे खाना, कपड़े और अपने घर का शावर यूज़ करने के लिए देती थी और विंटर्स में सोने के लिए बेडरूम का फर्श देती थी। अपने घर से दूर और बिना परिवार के एटलस अपने दम पर हाई स्कूल ख़त्म करके सेना में शामिल होना चाहता था और जैसे जैसे वह लिली के साथ टाइम स्पेंड करता है तो दोनों की दोस्ती प्यार में बदल जाती है। एटलस इवेंचुअली अपने एक अंकल से कांटेक्ट कर पाता है और उनके साथ रहने के लिए बॉस्टन निकल जाता है। एटलस लिली को छोड़कर चला जाएगा, यह लिली के लिए हार्ट ब्रोकन होता है, लेकिन लिली खुश होती है कि एटलीस्ट एटलस को रहने के लिए जगह मिल गई। एटलस लिली के सोलहवें जन्मदिन पर लौटता है और उसे प्रॉमिस करता है कि वह फ्यूचर में भी उसे ढूंढ लेगा। लेकिन उस रात लिली के फादर एटलस को लिली के साथ उसके रूम में देखकर अटैक करते हैं और उसे हॉस्पिटल भेज देते हैं।
उस दिन से लिली एटलस को कभी नहीं मिल पाती और सैड फील करती है कि एटलस ने कभी उसे मिलने की कोशिश नहीं की। हालाँकि वह अब जानती है कि रायल ही उसका फ्यूचर है। आगे की स्टोरी में लिली रायल के माता पिता से मिलती है और रायल और लिली एक दूसरे से शादी करने का फैसला करते हैं। एक रात रायल को लिली के फ़ोन में एटलस का नंबर मिलता है। जब लिली रायल को समझाने के लिए रायल के पीछे जाती है तो रायल उसे सीढ़ियों से धक्का दे देता है। पहले रायल अपनी गलती मानने से मना कर देता है और लिली से पूछता है कि वह उसे धोखा नहीं दे रही है ना? लिली उसे बताती है कि एटलस उसकी शॉप पर क्यों आया था और रायल को अपने अपार्टमेंट से बाहर कर देती है। रायल फिर से लिली से माफ़ी माँगता है और अपनी बहन एलिसा की मदद से लिली से कांटेक्ट कर पाता है। रायल लिली को कहानी सुनाता है कि कैसे उसके भाई की मौत हो गई जब छह साल के रायल ने गलती से उसे गोली मार दी। Then royal confess करता है कि वह अपने एंगर इशू से सफ़र कर रहा है। लिली रायल के प्रति अपनी फीलिंग्स और दूसरी तरफ़ अपनी सिचुएशन और अपने पेरेंट्स की अब्यूसिव रिलेशन की सिमिलैरिटीज़ में फंस जाती है। लिली रायल से कहती है कि वह उसकी मदद के लिए तैयार है। इस घटना के बाद रायल इम्प्रूव होता हुआ दिखाई देता है। एक रात जब लिली अपने अपार्टमेंट में वापस जाती है तो उसे वहाँ पहले से ही रायल मिलता है, जो कि रेफ्रिजरेटर के पास ड्रिंक किए हुए और हाथ में फ्रिज मैग्नेट पकड़े होता है और लिली से पूछता है कि यह मैग्नेट कहाँ से मिली। लिली डरी हुई होती है क्योंकि लिली को वह मैग्नेट उसके सिक्सटीन्थ बर्थडे पर एटलस ने दी हुई होती है, जो अभी भी उसके पास होती है। लिली को पता चलता है कि रायल ने उसकी पुरानी जर्नल्स भी पढ़ ली हैं। अब रायल लिली को हर्ट एंड ऑलमोस्ट उसका रेप करने की कोशिश करता है। लिली खुद को डिफेंड करती है और एटलस को हेल्प के लिए कॉल करती है। एटलस उसे हॉस्पिटल ले जाता है और वहाँ पता चलता है कि लिली प्रेग्नेंट है। घबराई हुई लिली एटलस के साथ उसके घर चली जाती है और कई दिनों तक वहीं रहती है। रायल एक दिन लिली को उसकी फ्लावर शॉप पर ढूंढ लेता है, लेकिन उससे कहता है कि वह थ्री मंथ्स के लिए इंग्लैंड जा रहा है। लेकिन लिली फिर भी अपने अपार्टमेंट में जाने से डरती है और एटलस के घर चली जाती है, क्योंकि एटलस के घर वो सेफ फील करती है। और एक दिन एटलस एडमिट करता है कि उसने लिली को ढूँढने की कोशिश की थी और उसने लिली को फिर खुश देखा और सोचा, मेरे बिना लिली की लाइफ बेटर है और एटलस लिली से मिले बिना ही वहाँ से चला जाता है।
वह लिली को अपने अपार्टमेंट में वापस ले जाता है और अपनी फीलिंग कन्फेस करता है और क्लियर करता है कि वह समझता है कि लिली अभी अपनी करंट सिचुएशन में फंसी हुई है और एटलस होप करता है कि एक दिन उनके बीच सब ठीक हो जाएगा। जैसे जैसे टाइम निकलता है, लिली को अपनी प्रेगनेंसी के बारे में किसी को भी बताने में नर्वसनेस फील होती है। वह अलोन फील करती है और उसे किसी के सपोर्ट की ज़रूरत होती है, लेकिन वह किसी को प्रेगनेंसी के बारे में इसलिए नहीं बताना चाहती क्योंकि वह सोचती है कि सब उसे रायल के साथ रहने के लिए कन्विंस कर लेंगे। हालांकि एलिसा को डाउट होता है कि रायल और लिली के बीच कुछ हुआ है। वह लिली से मिलती है और लिली अपनी सिचुएशन के बारे में एलिसा से डिस्कस करती है और रायल के एब्यूसिव बिहेवियर के बारे में उसे बताती है। हालांकि रायल एलिसा का ब्रदर है, लेकिन फिर भी एलिसा रायल को छोड़ने की सलाह देती है। लिली इवेंचुअली अपनी माँ के पास जाती है और खुद के साथ हुए एब्यूसिव बिहेवियर और अपनी माँ के एक्सपीरियंसेस के बारे में डिस्कस करती है। लिली की माँ भी उसे रायल को छोड़ने के लिए सलाह देती है। रायल तीन महीने के बाद जब लौटता है तो उसे लिली की प्रेगनेंसी के बारे में पता चलता है। वह लिली से माफ़ी मांगता है, लेकिन लिली अब रायल से डिस्टेंस बना लेती है और अपनी प्रेगनेंसी के फाइनल मंथ्स में सिर्फ अपने बेबी के पिता के तौर पर हेल्प करने के लिए अलाउ करती है। रायल की हेल्प को एक्सेप्ट करने के बाद भी वह अपने बेबी के जन्म से पहले रायल के साथ अपने रिश्ते पर कोई भी फैसला लेने से मना कर देती है। लिली एक बेबी गर्ल को जन्म देती है और सोचती है, मेरी मदर ने भी इस सिचुएशन से सफ़र किया और मैंने भी, लेकिन मैं अपनी बेटी के साथ ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। वह डिसाइड करती है कि वह डोमेस्टिक वायलेंस के अंडर रायल को डिवोर्स दे देगी। लिली 11 महीने बाद एटलस से मिलती है और अपने और एटलस के रिलेशन को एक्सेप्ट करती है और अपनी बेटी को फोरहेड पर किस करती है और प्रॉमिस करती है, यह तुम्हारे और मेरे साथ एंड होता।
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.